Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Fashion Designer. दोस्तों आज की video में मैं आपको सिखाऊंगा बोट गला बनाने का सबसे आसान तरीका। दोस्तों बोट गला आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है, लेकिन दोस्तों जो सबसे बड़ा कंफ्यूजन होता है बिगिनर्स को कि बोट गला बनाते समय आर्महोल और तीरा कितना लिया जाता है। आपको एक एक चीज़ दोस्तों आज की video में मैं Bariki से बताऊँगा। और फ्रेंड्स साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि अगर आप सिर्फ डिजाइनिंग का शौक़ रखते हो, आप नए नए डिज़ाइन सीखना चाहते हो पैंट के, स्लीव्स के, गले के, तो उसके लिए दोस्तों मैंने एक नया चैनल बनाया जिसका नाम है Robin Designer. दोस्तों उस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो और उस चैनल में आपको नए नए डिज़ाइन सीखने को मिलेंगे। दोस्तों नए चैनल का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स अब शुरू करते हैं आज की video और सीखते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स जब भी आपने कभी भी बोट गला बनाना है तो एक चीज़ हमेशा आपको याद रखनी है, आपको जो तीरा है, तीरा आपको उतना ही लेना है जितना किसी का हो। मान लीजिए किसी का तीरा पंद्रह इंच है तो पंद्रह का आधा कितना होता है, साढ़े सात, तो आपको साढ़े सात तीरा लेना है। और दोस्तों अगर मान लीजिए किसी का तीरा चौदह यानी कि फोर्टीन है तो आपको चौदह इंच ही तीरा लेना है। तो ये देखिए ये जो मैं सूट बना रहा हूँ दोस्तों, इसका जो तीरा है वो है चौदह इंच और चौदह का आधा कितना होता है, सात। ये देखिए मैंने सात इंच पे तीरा ले रखा है। रही बात आर्महोल की, आर्महोल आपको हमेशा आधा इंच बढ़ाकर लेना है। तो ये देखिए आर्महोल जो मैंने लिया वो लिया मैंने साढ़े सात। ये एक फार्मूला होता है दोस्तों, जब भी आप बोट गला बना रहे हो तीरा आपको लेना है जितना किसी का हो और आर्महोल आपको हमेशा आधा इंच फालतू लेना है। तो ये देखिए सात इंच है इसका तीरा यानी कि शोल्डर और आर्महोल है साढ़े सात। तो दोस्तों ये तो है तीरा और आर्महोल का तरीका बोट गले में। अब बात करते हैं कि बोट गला आपको किस प्रकार से बनाना है। तो दोस्तों बोट गले का मतलब होता है एक नाव वाली शेप। जैसे हम कभी आपने किसी झील में या फिर समंदर में कभी बोट में सफ़र करा हो, नाव में सफ़र करा हो, उसकी जो शेप होती है बिल्कुल एक नाव की तरह होती है, इसलिए इसे बोट गला बोला जाता है। अब दोस्तों बोट गला बनाया कैसे जाता है ये देखिए, आपको एक बुकरम लेनी है, बुकरम को इस प्रकार से करना है आपको डबल, ठीक है। ये इसको मैं डबल कर लेता हूँ। डबल करने के बाद सबसे पहले आपको एक नीचे निशान लगाना है, ये देखें, ठीक है। ये निशान यहाँ से आपको कम से कम एक इंच की दूरी पर लगाना है। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि बोट गले की चौड़ाई और उसकी गहराई कितनी होती है। एक दोस्तों मीडियम साइज़ का जो बोट गला होता है उसकी जो होती है, जिसको हम गहराई बोलते हैं, वो होती है साढ़े चार इंच। ये देखिए साढ़े चार आप पे आपको इस प्रकार से निशान लगाना है। ये साढ़े चार पे मैं सीधा एक निशान लगाता हूँ। और बात करें इसकी चौड़ाई की, बोट गला दोस्तों अक्सर यूँ चौड़ा होता है, तो इसकी जो चौड़ाई हमें लेनी होती है वो लेनी होती है पाँच इंच। ये देखिए पाँच इंच पे आपको सीधा एक निशान लगाना है इस प्रकार से। आपको एक सांचा बना लेना है। सांचा बनाने के बाद दोस्तों ये देखिए नीचे की तरफ से आपको इस, इस प्रकार से एक निशान लगाना है और यहाँ से आपको देनी है इसमें गोलाई, यानी कि जो शेप देनी है। अब आपको जो सारा का सारा खेल है दोस्तों बोट गले में उसकी शेप का ही है। जब भी हम गोल गला बनाते हैं तो हम क्या करते हैं कि बिल्कुल इस प्रकार से राउंड में लेते हैं और गोल गला बना देते हैं। लेकिन दोस्तों हम गोल गला नहीं बना रहे, हम बना रहे हैं बोट गला। गोल गले की जो ये जो गोलाई होती है बिल्कुल गोल होती है, लेकिन जब बोट गला बनाते हैं तो इस जगह से आपको जो दूरी लेनी है वो लेनी है आपको दो इंच। ये देखिए दो इंच पर निशान लगाना है ये वाला। अब यहाँ से आपको इसमें देनी है शेप, यानी कि यहाँ से शुरुआत करनी है और यहाँ पे जाके इसको मिलाना है। बीच में ये जो है इस प्रकार से इसके साथ मिलाएंगे इस निशान के साथ। ये देखें हल्के हल्के डॉट्स लगाने।
और ये देखिए इस प्रकार से आपको इसमें शेप देनी है। अब दोस्तों ये जो मैंने निशान लगाया है इस निशान पे हम करेंगे कटिंग। ये देखें, इसके बाद दोस्तों अब ये जो नीचे का एक्स्ट्रा जो हमारे पास बुकरम है इसको लगभग आपने लगभग एक या फिर पौन इंच एक्स्ट्रा रखना है बुकरम को। और ये देखिए इस प्रकार से कटिंग कर देनी है। कटिंग करने के बाद दोस्तों ये देखिए आप इसकी शेप देख सकते हो, बिल्कुल बोट वाली शेप आ चुकी है जिसे हम नाव बोलते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से देखिए बोट गले की मैंने कटिंग कर ली है। और ये जो बोट गला दोस्तों जब बनेगा तो बनने के बाद दोस्तों इस बोट गले को देखो इस प्रकार से जमाया जाता है। और बोट गले का मतलब ये होता है कि जैसे चौड़ा गला हमने बना दिया और साइड से जो उसका जो डिस्टेंस होता है यानी जो शोल्डर होते हैं काफ़ी कम रह जाते हैं। बोट गला चौड़ा होता है लेकिन गहरा नहीं होता और इसी वजह से दोस्तों ये गला पहनने के बाद गिरता भी नहीं है क्योंकि इसमें गहराई कम होती है और डीपनेस कम, गहराई तो इसकी कम होती है और इसकी जो चौड़ाई होती है वो होती है ज़्यादा। तो दोस्तों गला आप कितना भी चौड़ा बना लो लेकिन उसकी जो गहराई कम होती है इस वजह से बोट गला कभी गिरता नहीं है। लेकिन दोस्तों इस प्रकार से जब आप गले की कटिंग कर लेते हो, अब बिल्कुल नॉर्मल गले की तरह इसको बनाना होता है। ये देखें आपको एक कपड़ा लेना है, इस कपड़े के ऊपर जैसे हम नॉर्मल गला बनाते हैं सेम उसी प्रकार से गले को बनाना है। यहाँ पे इस प्रकार से इसे रखें। टोटल जो बीच की इसकी जो डिस्टेंस था, जो चौड़ाई थी वो थी दस इंच। इस प्रकार से दस इंच रखते हुए बिल्कुल किनारे किनारे पे सिलाई लगानी है और उसके बाद साइड का जो एक्स्ट्रा कपड़ा उसको फोल्ड कर लेना है। तो, तो सारा प्रोसीजर मैं आपको समझाता हूँ मशीन पर। फ्रेंड्स ये सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा जो भी कपड़ा है आपको इस प्रकार से काटना है। सिर्फ आपको आधा से पौना इंच ही कपड़ा रखना है जो इसमें हम आराम से फोल्ड कर सकें। ये देखें इस प्रकार से। ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसकी कटिंग करनी है। बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में आपको इस प्रकार से पकड़ना है गले को, ये देखिए, और यहाँ पर लगाना है कट। फ्रेंड्स ये कट लगाने के बाद अब आपको उठाना है सूट का फ्रंट वाला पार्ट जिसमें आप बोट गला बना रहे हो। ये देखिए ये फ्रंट वाला पार्ट है इसका, इसको इस प्रकार से बीच में से पकड़ें और इसी प्रकार से सेंटर में आपको एक कट लगाना है। दोस्तों इस कट का मतलब ये होता है कि आपको कट से कट जब आप मिला लोगे, ये देखिए इस प्रकार से मैं आपको दिखा देता हूँ, ये कट है इसका और ये है गले का कट। इस कट से कट को आपको बिल्कुल सेंटर में रख के मिलाना है, ये देखिए इस प्रकार से, और एक बिल्कुल सीधी स्ट्रेट आपको इस प्रकार से सिलाई लगानी है। ये देखिए इस सिलाई से दोस्तों गला अपनी जगह बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बना लेता है। ये देखिए ये जो है गला दोनों तरफ से इसकी जो दूरी है बिल्कुल बराबर आएगी जब कट से कट मिल जाएगा, और बिल्कुल सेंटर में सिलाई लगाएं। फ्रेंड्स सेंटर की सिलाई लगाने के बाद ये देखिए दोनों तरफ से बिल्कुल ये बराबर है। अब आपको इसमें एक सिलाई लगानी है बिल्कुल किनारे पे, ये देखिए बुकरम पे सिलाई नहीं लगानी, बिल्कुल जड़ में सिलाई लगानी है इस प्रकार से।
फ्रेंड्स, सिलाई लगाने के बाद अब आपको जितना भी अंदर का एक कपड़ा है इसकी आपको कटिंग करनी है। कटिंग आपको इतनी ही करनी है कि बस आधा इंच के करीब इसके अंदर मार्जिन रह जाए। ये देखिए इस प्रकार से कटिंग कर लें। अब इसमें आपको जहाँ जहाँ हल्की हल्की गुलाई दिख रही है वह गुलाई वाली जगह पे आपको कट लगाने हैं छोटे छोटे। ये देखिए इस कट से दोस्तों गले में जो है अच्छी फिनिशिंग आती है। अगर आप ये कट नहीं लगाओगे तो गले की जो प्रॉपर शेप है वो बन ही नहीं पाएगी। ये देखिए इस प्रकार से कट लगाना है। कट लगाते समय ध्यान रखना है कि आपको ये जो सिलाई है सिलाई नहीं कटनी चाहिए, ठीक है। ये देखिए मैं आपको और दिखा देता हूँ, इस प्रकार से कट लगाना है, लेकिन ये जो सिलाई है सिलाई आपकी नहीं कटनी चाहिए। अब इसके बाद दोस्तों आप इसमें रहेगी सिर्फ एक सिलाई। ये देखिए सारा का सारा जो ये बुकरम वाला कपड़ा है अंदर की तरफ चला जाएगा। इस प्रकार से आप देख सकते हो इसकी गले की प्रॉपर बोट शेप आपको नज़र आ रही होगी। अब दोस्तों इसमें आपको लगानी है कच्ची सिलाई। ये इस प्रकार से आप कच्ची सिलाई लगा सकते हो, जैसे इसमें मैं आपको लगा कर दिखाता हूँ। या फिर दोस्तों इसमें आप कच्ची सिलाई नहीं लगाना चाहते तो बिल्कुल किनारे पे भी इसमें सिलाई लगा सकते हो। जैसे कि किनारे पे अगर सिलाई लगानी है तो गले को रखना है सीधा, ये देखिए इस प्रकार से, और बिल्कुल किनारे किनारे पे इसमें सिलाई लगा देंगे इस प्रकार देखिए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि बोट गला हमारा बन चुका है। ये जो मैंने किनारे की सिलाई लगाई है, अब इस सिलाई को उधेड़ने की जरूरत नहीं है। और इसके साथ साथ यहाँ पर आपकी अंदर की तरफ से आपको दिखाता हूँ तुरपाई हो जाएगी। और इस प्रकार से दोस्तों आप बोट गला बना सकते हो। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की video जिसमें मैंने आपको बोट गले बनाने के कुछ टिप्स बताएं, कितना आर्महोल कितना तीरा लेना है, बोट गले की कटिंग कैसे करनी है, कैसे इसको सिलना है। अगर आपको आज की video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.